नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अनुप्रति योजना में फॉर्म भरा है या फिर आप भरने वाले हैं, अगर आप राजस्थान में कोचिंग कर रहे हैं प्रतियोगी परीक्षाओं की, तो आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए। बहुत सारे लोग जो हॉस्टल के पैसे लेना चाहते हैं योजना के थ्रू, लेकिन उनको पता नहीं कि वो एलिजिबल है या नहीं, या जिस कोचिंग को वो भर रहे हैं उसमें एलिजिबल है या नहीं, वो पहले हॉस्टल में रहने लग जाते हैं। तो वो पहले ये जानकारी पूरी रखें कि इस योजना में हो क्या रहा है, किन को पैसे मिले हैं अब तक और इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं योजना में, और योग्यता से लेकर लास्ट में पैसे मिलते हैं, कब मिलते हैं, कितना टाइम लगता है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। अनुप्रति योजना से रिलेटेड playlist मैंने बनाया हुआ है, आप लोग सारे वीडियोज़ वहाँ पे देख सकते हैं। और इस योजना में और किन को लाभ मिलता है स्पेशल, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कितने पैसे हॉस्टल के लिए दिए जाते हैं। अनुप्रति योजना राजस्थान में जो कोचिंग कर रहे हैं उनके लिए फ्री कोचिंग की योजना होती है। मतलब फ्री कोचिंग तो जो फॉर्म भरते हैं किसी कोर्स के लिए जो इस योजना में है और उनका नंबर आ जाता है शॉर्ट लिस्टेड होने के बाद, फॉर जो डॉक्यूमेंट सही होते हैं वेरीफाई होके और वो एडमिशन ले लेते हैं कोचिंग में, तो फ्री कोचिंग में एडमिशन होता है। उसके अलावा जो लोग मान लो किसी का बाहर किसी कोचिंग में नंबर आ जाता है, तो अगर वो आ, कोई प्रतिष्ठित कोचिंग में जाता है तो उसको चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा आवास के लिए दिए जाते हैं, मतलब रहने के लिए। ये सरकार के द्वारा फ्री कोचिंग के अलावा साथ में बेनिफिट दिया जाता है, लेकिन ये सभी के लिए नहीं होता है। इसके लिए कुछ कोर्सेज होते हैं, मैं आपको दिखा दूँ यहाँ का क्या लिख रहा है। पहली बात तो ये कुछ कोर्सेज में मिलता है, दूसरी बात कोचिंग भी एलिजिबल होनी चाहिए। मतलब कि आप चाहो कि कांस्टेबल में रीट में ये फ़ायदा मिल जाए तो ऐसा नहीं होता है। इसके लिए कुछ कोर्सेज हैं, जैसे कोई यूपीएससी की तैयारी कर रहा है या फिर आरपीएससी में आरएएस की तैयारी कर रहा है, या इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहा है, या मेडिकल नीट की तैयारी कर रहा है, या फिर क्लेट की तैयारी कर रहा है। इनके लिए आवास के लिए चालीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं अगर ये किसी प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान में जाकर कोचिंग करते हैं। मतलब मान लो कोई एलन में जाकर कोचिंग कर रहा है तो वहाँ पर रहने के लिए इनको चालीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। मतलब आप बाहर चाहे रहो चाहे उसमें उसके हॉस्टल में रहो, आपके लिए चालीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सारा खर्चा दिया जाए, फिक्स इसमें अमाउंट है, चालीस हज़ार ही दिए जाएंगे। और जो कोचिंग की फ़ीस होती है वो सीधे कोचिंग वालों के अकाउंट में होती है और चालीस हज़ार रुपये हैं ये आपके अकाउंट में दिए जाते हैं। इसलिए आप जनाधार में जो अकाउंट है वो सही अपडेट रखें ताकि ये चालीस हज़ार रुपये आपके खाते में आ सकें। यहाँ पर प्रतिष्ठित संस्थानों की भी डेफिनेशन उन्होंने दी हुई है। देखिए, हमको पता नहीं चल सकता है कि प्रतिष्ठित कौन सा है। मान लो एलन का तो पता है क्योंकि उसमें स्टूडेंट के पैसे आए हैं पिछले सालों में, मतलब हॉस्टल वाले पैसे, तो इसका मतलब आप उसमें भरोगे तो आपके हॉस्टल के पैसे आ जाएंगे। इसके लिए क्या करना होता है वो भी आपको बताऊंगा। देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि यूपीएससी, इसमें जो प्रतिष्ठित संस्थान है उसका मतलब निकालते हैं कि लास्ट में सिलेक्शन उसने दिए हैं, मतलब काफ़ी उस कोचिंग का नाम है, इसलिए आप बाहर उस कोचिंग में पढ़ने गए हैं, ये इसका उद्देश्य है। क्यों ऐसे प्रतिष्ठित संस्थान को ही दिए जाते हैं। तो ये आप पढ़ सकते हैं कि पिछले वर्षों में इतने उन्होंने सिलेक्शन दिए हों, ये कंडीशन आपको लिखी हुई है। मैंने इस नोटिफिकेशन की फुल वीडियो भी important plus चैनल पर बनाई हुई है, आप लोग playlist में जाकर ये नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से।
अब ये कंडीशन आप कोचिंग वालों से पूछें कि सर ये जो कंडीशन है आपकी कोचिंग फुलफ़िल करती है, अगर वो कह दें कि हाँ ऐसे करती है तो आपको चालीस हज़ार रुपये आवास के लिए दिए जाएंगे अगर आप उन पाँच कोर्सेज़ में आते हैं तो। या फिर उस कोचिंग में पिछले वर्ष में किसी स्टूडेंट ने फॉर्म भरा हो आवास के लिए, मतलब हॉस्टल के लिए, और उसके पैसे आ गए हों, इसका मतलब एलिजिबल है कोचिंग, आप लोगों को भी पैसे दिए जाएंगे। अब सवाल ये आता है कि इसमें बनवाना क्या पड़ता है, देखिए, और कितने दिन बाद मिलते हैं। और इसमें आरक्षण वगैरह का कोई मैटर नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कोई एस सी एस टी से है तो उसको चालीस हज़ार रुपये जल्दी दिए जाएंगे या उसको दिए जाएंगे, ओ बी सी वालों को नहीं दिए जाएंगे। इसमें कोई भी प्रावधान इस वाले ओ बी सी जो आवास वाला है, हॉस्टल वाला, चालीस हज़ार रुपये का, इसमें कोई प्रावधान ऐसा नहीं है। अगर आप योग्य हैं तो आप मतलब ई डब्ल्यू एस से भी आप हॉस्टल के पैसे चालीस हज़ार आपको मिल जाएंगे, और अगर आप योग्य नहीं हैं तो आपको चाहे किसी भी कैटेगरी से हो आपको पैसे नहीं मिलेंगे। तो आप पहली बात तो कोर्स ध्यान रखें, अगर आप इन पांच कोर्सेज में से कर रहे हैं तो आप इसके लिए योग्य हैं, उसमें भी आप प्रतिष्ठित कोचिंग में कर रहे हैं तो इसके लिए आप योग्य हैं। ये जो आपको दिख रहा है किरायानामा, ये इसके पैसे जो हैं चालीस हज़ार रुपये इनके पैसे आ चुके हैं अकाउंट में। ये पिछले साल का फॉर्म है, मतलब जून में इन्होंने एडमिशन लिया था नीट वगैरह या इंजीनियरिंग के लिए, और अभी इनके पैसे आए, मतलब साल भर लग गया है। पिछली बार जून में फॉर्म भर के कोचिंग शुरू की थी, लेकिन दिसंबर में ये जो ये जो किरायानामा वगैरह जो भी होता है, ये बताऊंगा मैं, इसका प्रूफ कोचिंग वाले लेते हैं और लगभग चार पाँच महीने बाद उनके पास ऑप्शन आता है। कोचिंग वालों के पास ये ऑप्शन आता है इसको अपलोड करने का कि स्टूडेंट से कोई रसीद हॉस्टल की, पीजी की वो चीज़ है, आप अपलोड कीजिए वेबसाइट पर, वो वहाँ से उसको अपलोड करते हैं। उसके बाद आपके अकाउंट में लगभग छः महीने बाद ये पैसे डाले जाते हैं, मतलब काफ़ी टाइम लगता है इस पैसे को आने में, चालीस हज़ार को। ये जो है ये पीजी का है, मतलब कोई पीजी में रहे और उनको एक किरायानामा बनवाना पड़ता है कि ये निवासी और यहाँ पर इस मकान में इतने दिन से रह रहा है, इस तरह का, या इतने महीने के लिए उन्होंने किराए पर लिया है। इस तरह का आपको फॉर्मेट जो है तहसील में बन जाता है। किसी एडवोकेट से आप बात करें, वो किरायानामा बनाते हैं, इस टाइप का आप बना लें। ठीक है, दो पन्ने उन्होंने भेजे थे, तो आप किसी एडवोकेट से बात करें तहसील में जाके या कोर्ट में जहाँ पर भी बनते हैं वहाँ के आप मकान मालिक से पीजी वाले से पूछ सकते हैं कि किरायानामा कहाँ पर कैसे बनता है, और इसको आप कोचिंग वालों को सबमिट करवा दें। और जो लोग रजिस्टर्ड हॉस्टल में रहते हैं, देखिए इस योजना में लिखा हुआ है कि हॉस्टल पीजी या जहाँ पे भी आप रहें, आप बाहर रूम लेकर भी रह सकते हैं, तो भी आपको इस तरह का किरायानामा बनवाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड पीजी वगैरह में, मतलब हॉस्टल वगैरह में रहते हैं, तो उस हॉस्टल का प्रूफ या रसीद होती है वही यहाँ पर चल जाती है। आप इसका कंफर्मेशन कोचिंग वालों से कर सकते हैं। अगर वो बोल दें कि हाँ रसीद चल जाएगी हॉस्टल की, तो आप लोग वो अपलोड कर दें या फिर किरायानामा बनवा लें। लेकिन ये जो किरायानामा है ये पीजी वालों का है, तो ये चला हुआ है और उनके पैसे आ चुके हैं। तो अगर आप पीजी में रहते तो आप ये बनवा लें, हॉस्टल में रहते तो एक बार कोचिंग से और कंफर्म कर लें कि सर हॉस्टल का प्रूफ चल जाएगा रसीद, या फिर हमें इस तरह का बनवाना पड़ेगा। मुझे लगता है हॉस्टल की रसीद चल चल जाएगी, क्योंकि इतने ज़्यादा झंझट करवाते नहीं है। बाकी कोई प्राइवेट कोई ऐसे पीजी में जो रजिस्टर्ड नहीं वहाँ रहते हैं तो उनको इस तरह का बनवाना पड़ता है।
और ये पैसा कई महीने बाद आता है। आप अगर चाहते हैं कि आपने रसीद अपलोड किया उसके एक महीने बाद आ जाए, ऐसा नहीं है, लगभग छः महीने बाद ये पैसा आपका आता है।